प्रकृति के संतुलन को बनाए रखने के लिए और पर्यावरण को सुरक्षित बनाने हेतु उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा प्रतिवर्ष जुलाई के महीने में वृहद वृक्षारोपण अभियान चलाया जाता है। एक तरफ जहां शासन प्रशासन की मंशा है कि अधिक से अधिक संख्या में पौधे रोपित कर पर्यावरण को हरा भरा बनाया जाए, वहीं दूसरी तरफ उनके अधिकारी कर्मचारी सरकार की मंशा पर पानी फेरते नजर आते हैं। इस कार्य के लिए सरकार प्रतिवर्ष करोड़ों रुपए खर्च करती है। नर्सरी में पौधे रोपित किए जाते हैं, जिसके बाद थैली में उनको भरा जाता है और जगह जगह पर ट्रांसपोर्ट के जरिए पहुंचाया जाता है। लेकिन इसके बावजूद कुछ पौध तो रोपित किए जाते हैं, लेकिन उनकी देखरेख नहीं की जाती है, जिसके चलते देखरेख के अभाव में वह नष्ट हो जाते हैं, जबकि तमाम पौधे सिर्फ कागज़ों पर ही लगा दिए जाते हैं। भौतिक रूप में वह रोपित ही नहीं किए जाते हैं, इधर उधर सूखे पड़े रहते हैं और बर्बाद हो जाते हैं। यह कोई पहली बार नहीं है, लगभग हर बार प्रतिवर्ष यही कहानी दोहराई जाती है। उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा समूचे उत्तर प्रदेश में इस वर्ष 35 करोड़ वृक्षों को लगाने का अभियान चलाया गया था, जिसमें अमेठी जनपद में 38 लाख पौधे रोपित किए जाने थे। वृक्षारोपण महाअभियान का शुभारंभ 22 जुलाई 2023 को लखनऊ में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के द्वारा किया गया। वहीं अमेठी जनपद में कैबिनेट मंत्री सूर्य प्रताप शाही ने जिले के कृषि विज्ञान केंद्र कठौरा पहुंचकर हरिशंकरी वृक्ष का वृक्षारोपण किया। इसी के साथ जिले में वृहद वृक्षारोपण अभियान की शुरुआत हुई, जहां पर तमाम स्थानों पर विभिन्न जनप्रतिनिधियों ने और अधिकारियों के साथ साथ स्कूली बच्चों ने वृक्षारोपण किया। इस कार्य में जिले के सभी विभाग द्वारा सहयोग वन विभाग को प्रदान किया गया। इसी के पाँच दिनों बाद आज 27 जुलाई को वन विभाग की बड़ी लापरवाही दिखाई पड़ी। सरकार के द्वारा चलाए जा रहे वृहद वृक्षारोपण अभियान की पोल खोली। कई ग्राम सभाओं में पौधों को खुले में सूखने के लिए फेंका गया है, तो कहीं गड्ढे तो खोदे गए हैं, लेकिन पौध रोपित किए ही नहीं गए हैं। कहीं पेड़ हैं तो गड्ढे नहीं हैं, कहीं गड्ढे हैं तो पेड़ ही नहीं है। ये जो दृश्य आप देख रहे हैं यह अमेठी जनपद एवं तहसील क्षेत्र अंतर्गत ग्राम सभा पिंडोरिया की है, जहां पर इस भीषण गर्मी में पौधे अपना दम तोड़ रहे हैं। गड्ढे तो खुदे हुए हैं, लेकिन पौध रोपित नहीं किए गए हैं, जिनके कारण पौध सूख रहे हैं। इसी तरह सरकारी पैसे का दुरुपयोग होता है और कागजों पर पौध रोपित कर दिए जाते हैं, जिसके चलते पर्यावरण जस का तस बना हुआ है, या फिर यूं कह सकते हैं कि वह दिनों दिन अवनति की ओर जा रहा है। आखिर कब जिम्मेदार अपनी जिम्मेदारियों को समझेंगे और सरकार की मंशा के अनुरूप कार्य करेंगे? वास्तव में भौतिक स्तर पर इस लापरवाही को देखने वाला और पूछने वाला कोई नहीं है।
क्या नाम है आपका, कहाँ घर है?
सीताराम पिंडोरिया।
कहाँ घर है? सरकार के द्वारा बृहद वृक्षारोपण चलाया जा रहा है, इसकी क्या हकीकत है आपके गांव में?
करोड़ों रुपए की खर्च है, सब इकट्ठा धर के सब झुरा जा रहा है।
लगाए गए हैं पेड़ आपके गांव में?
नहीं लगा, सब इकट्ठा धरा है।
ऐसे में क्या चाहते हैं आप?
एक लगवावें और क्या करें, सब झुरा जाता है, गड्ढा खोदा है, पेड़ नहीं लगावेगा।
पेड़ नहीं लगाए गए हैं? क्या नाम है आपका?
संतोष कश्यप।
सरकार के द्वारा योजना चलाई जा रही है वृक्षारोपण की, ऐसे में क्या हकीकत है आपके गांव?
हकीकत यही है, देखो पेड़ आ, आ गया है, एक जगह रख उठा है, अरे लगाया नहीं जा रहा है, पेड़ इसमें सूख रहे हैं। और सरकार बड़ा अच्छा कदम चलाया है कि वृक्षारोपण हो, लेकिन वन विभाग वाले ला के पेड़ पटक दिए, यहाँ पे सूख रहा है,
और अभी तक लगाए नहीं?
अभी तक लगाया नहीं गया है, देखो यहाँ सूख रहा है ना।
क्या चाहते हैं आप?
अरे ये लग जाए, हरियाली आ जाए पेड़ पौधों में, हवा बयार अच्छी मिले गांव वालों को।
क्या नाम है आपका और किस गांव के निवासी हैं और क्या पद है आपका?
मैं पिंडोरिया गांव का निवासी हूं और वर्तमान बीडीसी हूं, राजकुमार मेरा नाम है। और मैं इस गांव में देख रहा हूं कि यहां पर पेड़ वन विभाग द्वारा आए हुए हैं और कुछ पेड़ लगे हुए हैं, कुछ पेड़ जो है ऐसे फेंक रखा है, आधे सूख गए हैं और छोटा जानवर इसको बर्बाद कर रहे हैं। और गांव के की मंशा है, सब कोई देखना चाहते हैं कि पेड़ लग जाए। मैं दिखाना चाहूँगा, ये हमारे सामने पेड़ पड़े हैं, सैकड़ों, इधर दिखाई दे, सैकड़ों पेड़ पड़े हैं, देखो ऐसे सूख गए हैं, जानवर इनको बर्बाद कर रहे हैं।
हम्म।
गांव ये वन विभाग द्वारा इसको चलाए।
अधिकारी, अधिकारियों का क्या कहना, कभी आपने इसके बारे में कुछ कहा किसी अधिकारी से?
नहीं, हमने किसी नहीं कहा, किसी को नहीं कहा है। और वन विभाग के कुछ कर्मचारी इसको लगा रहे थे, मैं देख रहा था, कुछ लगाए, कुछ इधर उधर फेंक दिए, कुछ ऐसे ब-, एक मैं ये चाहता हूँ कि जो है वन विभाग अगर सरकार द्वारा ये योजना जो चलाई जाती है, जो इतना धन बर्बाद होता है, कम से कम इसको अच्छी तरह से देख रेख करवा के वृक्षारोपण करवा दिया जाए, ताकि गांव स्वस्थ रहे, हरा भरा रहे।
ऐसे में क्या चाहते हैं आप?